राची सहर के पुरान की राची में एक बड़ा तलाब है जिसे लोग राची जील के नाम से भी जानते हैं यह राची की अईतिहासिक धरोहर से जुड़ा हुआ है लेकिन सेवा सदन अपरवजार का कचड़ा पानी सालों भर बहाया जा रहा है और आसपास के कचड़ों को भी उसमें फेका जा रहा है जिसके कारण पूरा तलाब का पानी दूसित हो रहा है और यहां के इस्थाई लोग चाहकर भी कुछ कह नहीं पा रहे हैं हम लोग तो अपना जानते हैं कि सारा पुरानी राची का लोग सब वहीं पर नहाना धोना पानी ला के लोग यह मतलग खाना उना भी बिनाते थे जैसे कोई भी चीज पैसा उसा गिरने से मतलग दिखता था उसके बाद पानी फल सिंहारा सब भी होता था अब तरा थे बहुत अच्छा था पहले साफ सूथरा रहता। वहां थूआ पॉनी पीता था देख जाओ आका दाल गलाने के लीए लाद़ गया था इतना वो सिवासरन का नाला का नाला का पानी घूज करके और अट्र पानी पुरा तूरा तलाव को खराव पनी ता रहा त के कि इतना कि खराब हो गिया गुच से बत्तर हालने गगार कर लली बनाए गगी आता है सब सर्कार तरफ से लगतित, सब पईसा था, ईज अफ़र वजार का पूरा पीड़ा पानी आता है राटू रोड कि सोर्कर सो होते भी पनी आता, ज्यादर असल पानी इज फंप पानी यह था अगर बंद हो जाए तो तलवम ही हए्ये है। उलया सबात्र मैं बड़ा तलाब से हजारों लोगों की आस्था जुड़ी हुई है लोग तलाब में घुस कर अपने भगवान के अराधना करते हैं लोग नहाते, कपड़ा दोते और मचली मार कर अपना जीवन यापन करते हैं ये समस्या नगर निगम के अधिकारियों की लापरवाही के कारण है यहां के लोग चाहते हैं कि नाली का गंदा पानी को रोका जाए ताकि तलाब का पानी स्वच हो आप सभी दर्शकों से मैं बिनमबर अपील करती हूँ कि नगर निगम के सियो मनोज कुमार को नाइप फोर 31115814 पर पोल करें और दबाव बनाएं ताकि यहां का तलाब स्वच्थ हो और समस्या का समाधान हो मैं निर्मला राची जार्खन से इंडिया अनहर्ट के लिए झाल राची इंडिया भी जार्ट के लिए करते ही जार्ट के लिए यहां कि लिए यहां